आदाब दोस्तों सीसी के इस लाइव डिस्ट लेक्चर में आप सभी का इस्तक्बाल है दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने आपके लिए एक श्रिंखला शुरू की हुई है और सिलसलेवार हम इसके तहट आपके लिए लेक्चर आयुजित करते आ रहे हैं अर्दू पोईटरी इसके हुआले से अभी तक हमने आपके लिए काई लेक्चर आयुजित की है और इन सभी लेक्चर को आप सभी के लिए यूट्यूब पर भी अपलोट किया गया है दोस्तों बताना चाहेंगे कि आज हम तफसील से चर्चा करेंगे अलामा इकबाल जी पर हम अलामा इकबाल की पोईटरी को उनकी गजलों को उनकी नजमों को पढ़ेंगे जानेंगे और किस तरी की वो शक्सित रही इसके बारे में भी चर्चा करेंगे आज के इस सेशन में बताना चाहेंगे कि आज के इस खास सेशन के लिए पर फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर हमारे साथ मौजूद हैं यहां पर और हम यही कहना चाहेंगे कि इनके माधिम से आज हम एक बार फिर से उर्दू पोईट्री पर चर्चा करेंगे और डॉक्टर नौशाद आलम जामिया मिलिया इसलामिया से जो हर बार की तरह हमारे लिए हमारे स्टूडिन्स के लिए एक नए अजीम शायर के बारे में तफसील से चर्चा करते हैं उनसे हमें मुखातिब कराते हैं, हम उम्मीद करते हैं कि डॉक्टर नौशाद आलम के जरी आज हम एक बार फिर अलामा अकबाल जी पर चर्चा करेंगे और इनकी गजलों को भी यहां पर हम शामिल करने की कोशिश करेंगे तो आईए, हम इस्तिक्बाल करते हैं डॉक्टर नौशाद आलम का और अलामा अकबाल इन पर चर्चा करते हैं डॉक्टर नौशाद आलम आपका बहुत बहुत स्वाज़त है बहुत बहुत शुक्रिया जैसा कि जिक्र किया आपने कि आज हम अल्लमा इकबाल पर बात करने वाले है इकबाल ना सिर्फ उर्दों के है बलके दुनिया के अजीम वनकारों में शामिल है उनकी खूबी ये है कि वो शायरी में फलस्फियाना खैलात और उनके जो तस्वरात है उनको भी बड़ी खूबी से निवाते हैं ये उनका ऐसा अम्तियास है जो दोस्रों से उन्हें बहुत अलग करता है दुनिया की बड़ी जबानों में बेश्टर बड़ी जबानों में उनके कलाम के तराजिम हो चुके हैं जिनकी वज़े से इन तराजिम की मदद से हमें जो सकाफती पहचान मिली है वो उनका है हमारे उपर इकबाल की पैदाईश 9.1877 को सियाल कोट शेहर में हुई पंजाब का ये एक शेहर है लाहूर से करीब है लाहूर पंजाब का कहना चाहिए कि मरकजी शेहर था उस जमाने में और उसकी राजधानी भी थी सियाल कोट भी एक तारिखी अहमियत रखता है और इसी जवार से हमारे आहद के बड़े शायर भी फैदामत फैद भी वाबस्ता हैं इकबाल असल में कश्मीरी थे इनके अबावजदाद बहुत पहले कश्मीर से पंजाब की तरफ चले आए थे और यहीं आकर के सकुनत अख्तियार कर ली थी इकबाल को कश्मीर की इस जमीनी निजबत पर बड़ रास था और वो कश्मीरी बरहमन थे और उन्हों अशार में अपने इस वाले इस जो रिश्ता था इसका यानि कश्मीरी बरह्मन होने का फिर कश्मीरी होने का इसकी तरफ कई अशार में अपने हवाले दिये हैं कि मैं असल खास का सोमनाती आबा मेरे लाती वोनाती इकबाल के वालिद नूर मुहम्मद नहाय दीनदार आदमी थे उनका जो कारुबार था बाइशत का वो दुरसो अरलुईयों का कारुबार था पाक से उन्हें बड़ा शगफ था और खुद इकबाल को भी वो ताकीद किया करते थे कि वो पुर्ण की तिलावत करे नूर मुहम्मद को तसवुक के मसायल से भी बहुत वावस्तगी थी यही वज़ा है कि उनके घर में इबन अरबी की जो दो मशहूर किताबे हैं उन मशहूर किताबों फसुसुलहकम और फटुहात मक्या इन दोनों किताबों पर दर्स हुआ करता था नूर मुहम्मद के दो बेटे थे एक तो इखमाल थे और दूसरे बेटे उनके थे शेयخ अता मुहम्मद ये सिर्फ इकबाल के बड़े भाई नहीं थे बलके उनकी हैसियत उनके घर में और उनके इर्द गिर्ड एक मुरबी की हैसियत थी एक सरप्रस्त की हैसियत थी 1940 पूनका इत्गाल हुआ इकबाल की वालदा इमामबी वो भी कश्मीरी घराने की एक दिनदार खातून थी और खुद नाखादा थी लेकिन बच्चों की तर्बियत और उनकी तालीम का उन्हें अतना ख्याल था कि अपने बड़े बेटे यानि जो शेय खाता मुहम्मद है उन्हें रूड़की कालिज में डिपलमा कराने के लिए उस जमाने में भेया था और खुद इकबाल को कैमरी यूनस्टी में आला तालीम के लिए जाने पर आमादा करने वाली वही थी तो आप देते हैं कि वालदाइन का उनकी तर्बियत में उनकी तालीम में बहुत बड़ा रूल है वालदाइन के अलावा और घरेलु माहौल के अलावा जिन दो और अफराद ने उनकी तालीम और तर्बियत में एहम रोल अदा किया है और कहना चाहिए कि अखबाल से अखबालगर जो लोग हैं वो उनमें मौलाना मीर हसन और प्रोफेसर आरनल्ड की हैसित बहुत नमाया तोर पर सामने आती है मौलाना मीर हसर खुद अलग अकीदे से वाबस्ता थे लेकिन उनका घर अलग अकीदे से वाबस्ता था लेकिन उन्हें सरस्यद की तहरीक से एक दिली लगाओ और एक दिली शवफ था उस तहरीक से उसके बड़े हामी थे और बड़ी मदद किया करते थे जब इस सरस्यति पंजाब के अलागे में जाते थे और उन से जो क derecho बन परता था को करते थे इप्वाल सरस्यति जो आगा हुए हैं उनमें मीर हसन का बहुत बड़ा रोल है सरस्यति की पुरी तह्रीक जो तालीम की है उससे जो आगाही हुई है गदीम जदीद तालीम और मश्रिकी और मगर्बी वसूल की जो पैर भी होती रही है इस फिक्री रविये में सरस्यत का जो रोल रहा है उसमें इकबाल की तालीम में इकबाल की अफकार है जो उनके तस्वरात है तालीमी उन में इस चीज़ की वाज़ गुश सुनाई देती है खुद कहते हैं कि खुले हैं सब के लिए गरीबों के मैखाने उलूम ताज़ा की सरमस्तियां गुनाह नहीं इकबाल दूसी तरफ से जमाल अदिन अफगानी से मतासिर रहे और उनकी तहरीक जो कहना चाहिए कि दावत इतिहाद और अजीमत की तहरीक ती वो बहुत हद तक उन पर अस अंदाज रही और उससे वो उसमें उन्हें बड़ी कशिश नज़ा आती थी इकबाल ने सरका खिताब उस वक्त तक नहीं लिया जब तक कि उनके उस्ताद मीर हसन को शमसुल उलमा का खिताब नहीं दिया गया और उन्ही के हवाले से ये शियर था कि मुझे अगबाल उस स्य्यत के घर से फैस पहुँचा है बले जो उसके दामन में वही कुछ बनके निकले हैं इकबाल ने बी ए गौर्मेंट कालेज लाहूर से किया और फलस्फ़े के लिए फलस्फ़ा मजमूर इक्तियार करके एमे के लिए भी दाखला लिया और एमे में तीसरे दरजे में काम्याव हुए थे लेकिन उसके बावजूद उन्हें इम्तियासी निशाने हक इसलिए दि हुआ था यही पर उनकी मलकाद प्रोफेसर आर्नल्ड से हुई माबाप के अलावा और भाई साब के अलावा मीर हसन के अलावा जिस दूसरी शख्सियत ने अखबाल की तालीम और तर्बियत और उनको एक खास मनहच पर डालने का काम किया उनमें प्रोफेसर आर्नल का किये एक काम तो ये कि अखबाल उस जमाने में शेर गोई छोड़ना चाह रहे थे अखबाल को उन्होंने इस बास से रोका और इस बास की ताकीद की कि आप शेर गोई जारी रखिए दूसरी चीज़ ये कि कि उन्हें पिएचडी करने का भी मशवरा दिया तो ये दो ऐसे म असासा जो उनके आला इल्म की वे जासे हम तक पहुँचा है वो हम तक नहीं पहुँच बाता दो अन्जुमन ऐसी थी उस जमाने में अन्जुमन लाहर के अन्जुमन अन्जुमन हमायत इसलाम और फिर अन्जुमन कश्मीरी मुसल्मा, मुसल्माना इन दोनों में वो शेरी नशिस्तों में बराबर शेरीक होते थे बाकाइदा और साल भर तक उनका इंतजार रहता था लोगों को कि वो इसमें आएंगे इन ही नशिस्तों में उनकी मशहूर मशहूर नजमें शमा और शायर, शिक्वा, जवाब शिक्वा, तस्वीर दर्द, खिजर रा, यह सारी नजमें इन ही जमानों की यादगार हैं इन मजलिसों में उन्होंने यह नजमें पढ़ी हैं फिर वो जर्मनी गए वहाँ पर उन्होंने देवलॉप्मेंट अफ मेटाफिजिक्स इन परशिया में एमेकी डिग्री ली फिर उसके बार लंदन से बैरिस्ट्री का इम्तिहान पास करके 1908 में वापस आए और 21 अप्रेल 1908 में लाहर में उनका इंतिकाल हुआ और वही शाही मस्जिद के पास इसलामिया कालिज में के सबसेजार में नमाज जनाज़ा हुई और वही पर शाही मस्जिद के पास दफन किया गया तो ये एक इजमाली करना चाहिए कि खाका है इकबाल के बारे में और इकबाल की जो जिन्दगी रही है शुरू की उसके हवाले से ये जरासी कुफ्त कुछती है जाहिए कि अगबाल ऐसा वसी मौज़ू है कि अगबाल उनको पढ़ड़े के लिए एक लेक्चर बिलकुल ना काफी है बलके दो चार लेक्चर में शायद कहीं कोई बात बड़े अगबाल के उपर इतना काम हो रखा है लाइबरिरी की लाइबरिरिया है तो ऐसे मौके पर बहुत कुछ खास किताबों का मैं जिकर करूंगा एक इजमाले खाका उनकी जिन्दगी के हो गया कुछ खास किताबे जो उन्होंने लिखी हैं शायरी में फिर नस्र में जिन्होंने उनके मकाम को उनके अदबी मकाम को उनके इल्मी मकाम को बहुत ही बलंदी पर कायम किया ह पहली तस्नीफ जो पहला जो शेरी मजमुआ है वो अस्रार खुदी है जो 1915 में पहली बार ये शाय हुआ उसके बाद बहुत सारे डिशन उसके आए ये जब असराने खुदी शाय होकर आई है तो ये फार्सी में जबान में शेरी मजमुआ है पहला शेरी मजमुआ है तो बड़ा वैला भी हुआ बड़ा हंगामा भी हुआ क्योंकि इकबाल को हरकत पसंद रहे इकबाल को फालियत पसंद रहे और उसमें मकदमे में उन्होंने हाफिस की शायरी पर जिस तरह से बेदस्तो पाई का सबख मिलता है हाफिस की शायरी से या कहना चाहिए कि जो अब बेयामली और जिन्दगी की कशाकशों से जो एक तरह से गुरेज हमें वहाँ दिखाई देता है उन चीजों पर उन्होंने चोट की थी तो इसलिए हंगामा हुआ था लेकि जाहिर है कि इकबाल का अपना एकफल सपाता उन चीजों को उसमें उन्होंने बयाद किया है असरार खुदी के बाद 1918 में दूसरी रूमूजे बेखुदी एक तरफ खुदी और दूसरी तरफ बेखुदी खुदी का तालुक इनसान की अपनी गुवतों की पहचान से है उसके इर्फान से है उसकी जो सलाहियते हैं अंदर उसकी खाबिदा और कोशिदा सलाहियते हैं पहचाने की जो सलाहियते हैं वो खुदी है और बेखुदी यानि उन चीज़ों को भुला देना यानि फर्द और समाज फर्द की जब बाद करते हैं तो खुदी है जानि अपनी सलाहियते हैं और फर्द के मजमूए से यानि बहुत सारा जब ग्रोह जमा होता है लोगों का तब माशरे तश्कील पाता है माशरे में वो अपने फर्द की जो अपनी जाती पहचाने वो खो करके वो बड़े पैमाने पर सुचता है तो वो बेखुदी हो गई तो एक तरह से इज्टमाई बेखुदी ही इज्टमाई खुदी ही बेखुदी है तो गोई एक तरह से खुदी का तकमिला है रूमुजे बेखुदी जो के 1958 में शाय हुई और इसके बाद उनकी जो खुदी का जो फलसफा था वो पूरा हुआ पयाम मश्रिक उनका तीसरा कैना चाहिए कि मजमुआ है शायरी का जो फारसी शायरी का इसमें रुबाईयां हैं घजलें हैं नजमें हैं मुकद्बे में इकबाल ने जिकर किया है कि जर्मन शायर गोईटे के दीवाने मगरिब के जबाद में ये लिखा उन्हें इस वएसे इनकी बड़ी दोसों सफ़ाद पर ये मुच्तमित बड़ी कद्र ही बड़ी पजिराई हुई और इसमें इकबाल का फन और उनकी फिकर बहुत ही आला बलंदियों पर नज़रा आती है अर्दू के हवाले से बात करें तो अर्दू का पहला शेरी मजमुआ बांगे दरा इकबाल का तीन सेप्टमबर उन्निस सो चौबिस को मनजर आम पर आया इसमें 24 साल का तकरीमन 24 साल का कला मौजूद है आप देखें कि ये एक तवील जमाने का कलाम है अब सबसे जखीम कहना चाहिए कि अर्दू कलाम में ये उनका है सबसे ज़्यादा शाय होने वाला भी यही उनका मजमुआ है और चुके इस बहुत जमाने को महीत है इसलिए खुद इखबाल ने इसको तीन हिस्सों मनकस्म किया है पहला हिस्सा उन्निस सो एक से लेके उन्निस सो पांच तक दूसरे हिस्से में उन्निस सो पांच से लेके उन्निस से चौबिस तक का जो कलाम है वो इसमें शामिल है तो इसमें 143 नजमें हैं 28 घजले हैं और ये एक बड़ा जखीम उनका कलाम है फारसी का जो है वो चौता मजमुआ जबूर आजम है और जबूर आजम में जो जालतर घजले हैं तो इन घजलों में जो साज है जो स जर्मस्ती है जो सरशारी है उसके हवाले से अखबाल खुद बाल इजिबरील में इन घजलों को पढ़ने के ओने किने gi bare जब्रेल जब्रे ell maneira कि इछ चाहिए किने और लके फ्य के अधिक पर इन्होंने जावेद नामा लिखा है इस सफर में साथ आस्मानों पर जो उन्होंने सफर किये हैं और उन आस्मानों पर जो मुझतलिफ मझहभी रहनुमा मिलते हैं उनसे सवाल जवाब है और अपनी मुलाकात का दिक्र है और फासी शायरी का ये सबसे जखीम मजमुवा है उनका जावेद नामा को पढ़कर के अंदाजा होता है कि अगर इस कलाम को आदमी न पढ़े तो इकबाल के फिक्र औ शेर पर कोई भी बात मुकमल नहीं किया सकती कोई भी बात बगार उस जावेद नामा को पढ़े हुए मुकमल नहीं क्योंकि इसमें महुत सारी चीज़े ऐसी है जो आम तोर पर बयान नहीं होती है तो इकबाल ने उस डिवाइन कॉमेडी के तर्स पर एक ऐसी शायरी की है जिसमें उन्होंने ख्याली सफर है उसकी पूरी जूदाद बयान की है बाल जिवरील अर्दू का दूसरा मजमुए है बांगे दरा के बाद यानि 1924 में पहला आया फिर उसके बाद दस साल बाद 24 के बाद 10-11 साल के बाद 35 में उनका बाल जिवरील शाय होता है मजमुए और सरस्यद ने इस बाल जिवरील को इस मजमुएन को गुले सरस्ब्द कहा था इकबाल का कि बहुत ही मुम्ताज शेरी मजमुआ था इसमें उनकी जो फिक्री और फनी बलंदी वो अपने मेराज पर नज़र आती है आप से पिस्से अंदाजा कर सकते हैं कि इस जो बाल जिवरील है इसकी आठ शरहें अब तक लिखी आ जुके है आठ शरहें किसी भी कलाम की अगर आठ शरहें लिखी जाती है तो इसका मतलब एक मकबूलियत के हिसाब से भी और फिर ये कि उसकी जो जानने की जो एक ललक है उसमें जो फलसफ़ा बयान हुआ है और उसमें जो सोजो मस्ती है और सोजो साज है उसको उसके इरिफान की जो एक जस्तुजू है लोगों में वो बहुत जादा इसमें नज मुझा है जो 36 में एक साल के बाद शाय हुआ ये नजमों का मुझा है इसमें नौ बनो मौजवात हैं 138, 183 मौजवात हैं इसमें तवील नजम इसमें बिलकुल नहीं है और ना गजल है गजलें जो हैं उनकी बांगे दरा और बाले जिब्रील में है इसमें बहुत सारी अधिला, शुय अमीद वगएरा वगएरा आकरी मजमुवा है अर्दू का और मुगान हजास है ये वाहिद मजमुवा है जिसमें और फार्सी अकिलाम यगज़ा किया गया है उनकी बड़ी खायश ती अगबाल की कि वह रहासे को जाये हजक जाए हैं ये उनकी और वहां से कोई सवगात लेकि आए लेकिन उनकी ये खायश पूरी नहीं हुई लेकिन उन्हों ने अर्मगाने हजास के नाव से अर्दु दुनिया को गारीन को जो शायरी के शायदा है जो शायरी को पसंद करते हैं उनकी खिदमत में एक नजराना पेश कर दिया है तो ये उनकी शायरी के हवाले से जो कहना चाहिए कि फार्सी की शायरी है या उर्दु की शायरी है उसके हवाले से एक इजमाली खाका बहुत तफसीर में नहीं गया बहुत मोटी मोटी बाते मैं आपके सामें रखी हैं ये एक उसका इजमाली खाका था इकबाल को इम्तियाद इसलिए भी है कि उन्होंने सिर्फ शायरी नहीं की बलके नसर में भी उन्होंने ऐसे कारणामे अन्जान दिये है जिनको पढ़कर के दानश्वरी में जाफा होता है जिससे उनकी दानश्वरी का कायल होना पड़ता है मैं सिर्फ दो एक किताबों का जिकर करूंगा कि जो खुट एक किताब जो है उनकी जो उनके खुतबात का मजमुआ है मुख्तलिब जगों पर उन्होंने दिया है मदरास, मैसूर, हैदराबाद, अलिगर या फिर लंदन में भी उन्होंने आक्सपोर्ड में भी एक खुत्बा दिया था तो पहले तो वो six lectures on the reconstruction of religious thoughts in Islam के नाम से शाय हुई थी बाद में उसे reconstruction of religious thoughts in Islam के नाम से शाय किया गया ये उनके जो फलस्फियना खुत्बात हैं उनस पर मुच्तमिल है अब इसकी एहमियत आप देखिए कि बहुत सारे लोगों ने इनके तराजिम किये नजीर रहमद न्याजी ने उसका तर्जमा किया 2016 में उसे शाय कराया शरीफ कुंजाही ने किया डक्टर समिय अल-चक ने किया डक्टर वहीद इशरत ने किया खוד डक्टर जाविद इख्बाल ने उसकी तफ्हीम के लिए एक से अलग से एक रिसला लेका तो ये वानु होता है कि जो उनका जो फलस्फ़ा है खुदी का जो फलस्फ़ा है उसकी तश्रीख के लिए चीज़े लिखी गई और इन खुतबात में जो उसकी वजाहत है खुदी की जो वजाहत है जो उनके फलस्फे की मुक्तलिफ अफकार है उनकी वजाहत है उसको समझने के लिए मखास्व से इस किताब को पढ़ना बहुत जरूरी है जो उनके खुदबात कोरी है फिर उसके बाद बिकरे ख्यालाथ इल्म आख्तसाद जब वो लेक्चर हैँ बने थे तो उन्हें कानून के साथ फलस्फे के सास्थ साथ माशियात और इक्षादियात पर भी लेक्चर देना होता था तो उन्होंने नोट्स बना करके क्लास रूम में पढ़ाया था तो वो उसके ओपर एक किताब है इलम एक्तसाद पर नसर में किताब है फिर जो जर्मनी में उन्होंने एमे किया दे डॉलॉप्मेंट अफ मेटाफिसिक्स इन पर्शिया उसके वो किताब भी है बहुत मशूर हुई फिर इस्ट्रे थॉट्स करके बिखरे खैलात के नाम से किताब है जाविद अखबाल ने से मुरत्ब किया कुलियात मकाती अखबाल जो ये तनहा कहना चाहिए कि ऐसे शायर है अर्दू के जोनों ने बहुत खदूत लिखे हैं सबसे ज़्यादा खदूत लिखने वाले शायर इन्हें आप कह सकते हैं कि मजफर स्टेटमिंस आफ अखबाल ये भी खुतबात अखबाल और अर्फ हर्ब अखबाल के नाम से किताबे शायर हुए तो ये उनकी तुछ कुछ तस्निफात थी जो शेरी और नसरी तस्निफात जिनका मैंने एक इजमाली जायज़ा आपके सामने पेश किया तो दो बाते हो पहलू है उनकी शायरी की चो खुसियाद गजलों के हमाले से ये ना सिर्फ घजलों में है बलके आप उसे कह सकते हैं कि उनकी नजमों में भी ये खुसियाद पाई जाती है सबसे पहरी चीज़ है उनकी शायरी में जो पाई आती है खुसूसियत इम्तियाज वो है खुलूस नियत नियत का खुलूस जिसे वो खुने जिगर की इस्तिला से साबित करता है खुने जिगर की इस्तिला से जैसा कि मैंने आपसे एक बार जिकर किया था कि एक गालिब ने भी कहा था कि हर चंद हो मुशाहत है हक की गुफटगू बंती नहीं है बादा और सागर कहे बगए बंती नहीं है बादा और सागर कहे बगए कि गजल का पैराया ऐसा है कि उसमें आपको सागर पहमाना मैकदा इन चीजों का खिकर करना पड़ता है उनके सहारे इस्तियाराती अंदाज में अपनी बात अदा करते है ठीक इसी तरह से खूने जिगर की इस्तिया इस्तिमाल करके इख़बाल, खुलूस की बात करते है कि अगर फनपारे में खुलूस नहीं है अगर वो सुद्भण साथ बन करके वो किलाम में तह्रील नहीं हो गया है तो वो फनपारा तादेर काइम नहीं रहведगा उसका असर तादेर काइम नहीं रहेगा आप इस काहन से सुनेंगे और दूसरे काहन से वो निकल जाएगा उसका कोई असर काइम नहीं रहेगा इसलिए अगर गोया एक तरह से उनकी ये ताकीद भी है शोरा को फनकारों को कि अगर नह सिर्फ शोरा फनकारों को बलके उन तमाम लोगों को जो तखलीकियत में यकीन लगते तखलीकियत से वावस्ता है और तखलीकी फन से वावस्ता है कि अपने फन में अपने काम में खलूस दाखिल करो क्योंकि यही वो पैमाना है जो आपके फण को बलंदियों पर ले जाता है और दिल में असर करता है कि वो कहते हैं कि जो बार दिल से नकलती है असर रखती है पर नहीं ताकत परवाज मर रखती है तो ये चीज असर कब पैदा होगा किसी चीज में तब पैदा होगा जब आपकी नियट ठीक होगी खुद इखबाल का एक शेर है कि नक्ष है सवधाय खाम खुने जिगर के बगार नगमा है सवधाय खाम खुने जिगर के बगार तो ये उनकी शायरी की गजल हो या नजब उनकी एक बहुत बड़े खूबी है कि वो अपने कलाब में खलूस नियत के साथ चीज़ों को दाखिल करते हैं और जो बयान करते हैं उसको वो महसूस करते हैं उसमें सोस डालता है दूसरी चीज है दूसरी खास बात है उनके शायरी की वो पयामी शायरी है उनकी कि वो एक बार उन्होंने लाहर में जब वो थे तो शायरी छोड़ने अकस भी कर चुके थे क्योंकि उन्हें फलसिफे में बड़ी उनकी फित्री उन्सियत थी वो फलसिफा चाहते थे दिलो जान से और उसे पढ़ते भी थे शोख से तो वो उसकी तरफ माइल थे लेकिन प्रोफेसर आर्डनल का हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उन्होंने उनको इस बास से रोक आसी दुनिया हमें आबाद मिलती है तो उनका आप देखें कि शायरे रंगी नवा है दीदा बिना कौम वगरना शेर मेरा क्या है शायरी क्या है कि खुद अपनी शायरी के बारे में वो इस तरह की बात कह रहे हैं कि उनको मालूम है कि वो एक खास पैगाम है उनके पास जो वो लोगों को देना चाहते हैं जो वो आवाम के सामने लाना चाहते हैं और उसके लिए उन्होंने एक मीडियम एक सहारा अक्तिया है और वो सहारा है शायरी का सहारा लिया है अंग्रेजी नजमों के तराजिम किये ये एक उनके खुब ही है एसना बहुत दोसरी शायरों न पिर जो है उनिस सो तेरह तक आते आते इन तमाम चीज़ों सो वो भर करके वो उनका जो फलस्फा है खुदी का उसकी तरफ वो माइल हो जाते हैं बलके उनका जो खुदी का फलस्फा है वो शेरी कालम में ढ़ल जाता है फनी तोर पर इखबाल अपनी शायरी में एक तीसी शीज़ अपनाते हैं और वो चीज़ है फितरत निगारी यानि वो फितरत प्रस्ती नहीं बन सकी उनकी यानि के वो फितरत की पूजा नहीं करते हैं बलके उसको पसंद करते हैं फितरत पसंद हैं अपनी नजमों को अपनी इसी तमहीद बांगते हैं कि कारी थोड़ी देर के लिए फित्रत की गोद में समा जाता है जहां मुनासिश समझते हैं अपनी मकसद की आफरीनी के लिए वो मनजर के तौर पर इसे इसमाल करते हैं खिजर रा की ये इतिदा देखिए कि साहिल दर्या पे मैं एक रात था महवे नजर गोशे दिल में चुपाए एक जहान इस्तिराब शब सकूत अफजा हवा सूदा दर्या नर्म सहर थी नजर हैरा की ये दर्या है या तस्वीर आप ये मनजर है तो एक फित्रत निगारी जो उनके हाँ है कि वो दर्या को सब्साजार को पहाड को कोहसार को एक मनजर के तोर पर पेश करते हैं अपनी शायरी में कि कारी थोड़ी देर के लिए अपने आपको बहुती पुरसकून माहौर में ले जाता है और फिर बात बनती है जो आप बात कहना चाहते हैं अगर बात नहीं सुन सकता इसलिए एक आले के तोर पर अपनी शायरी में इन चीज़ों को इस्तमाल करते हैं और एक ऐसा माहौल मनाते हैं माहौल सासी करते हैं कि वहाँ पर पहुँश करके गारी थोड़ी दिर के ठहर जाता है और उसे समझना चाहता है आहंग मुनासिब अलफास की तकरार से आम तोर पर तकरार को आयब माना जाता है लकिन इकुवाल कहां यही अलफास जो तकरार है नफास की वहे एक सिनम खाखगी दोनों के सनम खाखगी दोनों के सनम आफ़ानी अल्फाज की बड़ी एहमियत है यहां कवायद से परे कवायद से उपर उठकर के उन्हें बहुत सारे अल्फाज एक साथ ऐसे इस्तमाल कियें जो अपने माना अलग से अदा करते हैं और उनके अंदर एक रिदम बन जाता है गनायत एक मौसिकियत बन जाती है और वो इरतिबात लफाट बनायूर और इरतिबात जानोतन के चाएब है कि लफ़ और माना के देर्मियां रब्द होना चाही है इसके वो कायल है फिर उनोंने थायत के ओपर भी बहुत सारी केना चाहिए कि तजरबे किये है और representa है इतरह से कहा चाहिए कि इकबाल ऐसे शायर हैं जो खलूस को बहुत अहम मानते हैं पैगाम को बहुत अहम मानते हैं और शेरी तद्बीर के तोर पर फितरत निगारी को अहम मानते हैं आहंग को अहम मानते हैं साथ में अलफास की अहमित को तसलीम करते हैं और उनके हाँ जो नकल दराय नकल का उसको वो सही नहीं मानते हैं तो इस तरह से वो कहते हैं कि इनसान खुद भी तखलीक कर सकता है यानि खालिक ने जो कुछ बनाया है इनसान के अंदर भी उसकी सलाहियते हैं कि वो कुछ और बना सके इसानने बाग बनाएंच, चमन बनाएंच गौया उस के अंदर भी तखलीकית का का एक हुलर है, एक सलिका ए है उसके अंदर तो वो इन चीजों को बरुवे कार लासकता है और इकबाल यही चाहते हैं कि इसान खुद भी अपनी इन सलाहियतों को पहचाने और पहचान करके उन्हें बरुए कार लाए यही उनके सबसे बड़ी खूबी है जो इकबाल को इकबाल बनाती है मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारी बाते हैं उनकी हयास से मतालिक उनकी तसानिव से मतालिक जो किछ बाते हुई और उनकी शेहरी जो अमत्याजात हैं उनकी पहलों पर जो बात हुए वो आपकी समझ में आए होंगे और उनकी आपने उनसे काफी अच्छी तरह से इस्तिफादा किया होगा बहुत बहुत शुक्रिया कכ लड़िस हुए पर П而 ख ऑपकी समझ में कैle हैं रभनाओणार परे होगा हैं तरो में आपकी यह होगा जय हैं तरे काफी जनकी तर ङाह घूत त 맞ब हैं इसस्याजल कोने यह हो आपकी उस आपकी समयकेशे दो झाल झाल खुदी को कर बलंद इतना कि हर तक्दीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है यह शेर आप ने बहुत दफ़ा अपनी जिन्दगी में सुना होगा टी वी पर मुशायरे में या आम जिन्दगी में हम इस शेर को सुनते हैं और मानते हैं कि ये शेर इखबाल का है लेकिन इसके अंदर जो फलस्फा है उस फलस्फे को हम जाने वगएर इस शेर को पसंद करते हैं और बहुत दफ़ा हम इस शेर को अपनी जिन्दगी में यू भी पढ़ते रहते हैं स्मझ में नहीं आता लेकिं फिर भी लेकिन आप देखें इख़़ेंगए अगवाल की जो शैरी है और उनकी जो नस्री तसानीफ है खुद उनका जो फलस्फ़ा है खुदी का अगर उसके तनाजन में आप ये शेखें कि खुदी को कर बलंद इतना कि हर तकदीर से पहले तकदीर ऐसी चीज़े जो पहले लिख दी गई है और खुदी यानि इनसान अपनी जात के अंदर पोशीदा सलाहियतों का इर्फान हासिल कर ले उस से आगाही हासिल कर ले ये जो चीज़ है अकबाल का एक बहुत साफ नजरिया है एक बहुत वाज़ नजरिया है कि काइनात के अंदर जो चीज़े भी बनाई गई है वो समंदर हो पहाड हो आसमान आफ़ता चान ये सारी की सारी चीज़ें ये चीजें इनसान की फलाह और उसकी बहबूत के लिए बनाई गई हैं और इनसान को ये समझना चाहिए कि ये चीजें उसके अंडर में यानि वो उनको अपनी सलाहियतों के इस्तेमाल से उन्हें इस्तेमाल करके और एक जहान की तामीर कर सकता है एक ऐसे जहान की तामीर जहां पर कहना चाहिए कि आदरशवादी एक दुनिया की तामीर कर सकता है लेकि इन तमाम बातों के बावजूद जो एक बन्यादी नक्ता है इकबाल की शायरी में वो ये है कि अपनी जात की पहचान करना अपनी पोशीदा सलाहियतों की आगाही हासिल कर्मा ये इखबाल का सबसे बड़ा कहना चाहिए कि ये उनका इम्तियास है जो उन्होंने अर्दू शायरी में अपने फलस्फे के हवाले से शायरी के मीडियम से शायरी के तोस्फ से अर्दू को दिया है असरारे खुदी लिखी उन्होंने और फिर जमूजे वे खुदी लिख करके उस पूरी खुदी की जो एक फिलास्फी थी फलस्फाता खुदी का उसको मकमल किया यानि पहले आदमी खुद अपनी सलाहियतों के बारे में जानकारी हासिल करे उसके बाद वो समाज में चुके समाज बनता है लोगों के मुख्लिफ ग्रोह से बहुत सारे अश्कास जब जमा होते हैं तो समाज बनता है तो वो अपनी खुदी छोड़कर के समाज मतशक्किल होते हैं पिर समाज जए वो उसकी खुदी यानि इस्तराई खुदी ही जो परसनल बेखुदी है आदमी की व उस में तब्दीर हो जाते हैं वहां आपको अपनी खुदी छोड़कर के फिर समाज कि एक यूनिट में और उसकी एकाई में तब्दीर होना पुदता है तो असरार खुदी और फिर रूमुजबे खुदी आप ये भी जानते हैं कि इस असरार खुदी के बाद बड़ा हंगमा भी हुआ था क्योंकि हाफिज की जो शायरी थी और उस पर एक तरह से चोट थी तनकीद थी क्या तनकीद थी? तनकीद ये थी कि नकी शायरी में ये है कि जो कुछ भी है वो तकदीर में लिखा हुआ है तो हम अमल क्यों करें? यानि हमारे अमल करने से फर्क नहीं पड़ता ये एक मोटी बात है जो कहना चाहिए कि तो इससे किया होता है कि इससे बे-अमली को राह मिलती है जो एकबाल को बिलकुल पसंद नहीं है एकबाल फाालियत को तर्जीश देते हैं वो हमेशा चाको चौबंद रहना पसंद करते है और वो पसंद करते हैं कि इनसान अपने अंदर की सलाहियतों को पहचाने कि वो क्या कर सकता है और वो चुके खालिक ने जो चीज़े बनाई हैं खुद उनको मश्वरा एक जगा दिया अकबाल ने कि बेजौक नहीं गर्चे फित्रत बेजौक नहीं गर्चे फित्रत जो उससे नहो सका तू कर उसने पहाड़ बना दिया पहाड़ों काट करके रास्ता बनाना वहां मसकन बनाने के लिए रहने के लिए मसकन बनाने के लिए पहाड़ों में रास्ते बनाना ये तेरा काम है खालिक ने नहीं किया खालिक ने एक चीज़ आपको दे दी अब चुक्के खालिक ने आपको इसराहित दी है तो इसको बरुएकार लाना एकमाल इसी के कायल है और इस वज़े से मैंने उनकी कुछ घजलें मन्तखब की हैं आपके लिए कि उन घजलों के हवाले से भी हम देखें कि उनके बारे में खुदी के बारे में हमने पढ़ा उनकी जो अर्दू के जो शेरी मजमुए है पहला शेरी मजमुए है बांगे दरा फिर उसके बाद बाल जिब्रील फिर उसके बाद जर्वे कलीम फिर आखरी जो मजमुए है जिसमें फार्सी और अर्दू दोनों कला मौजूद है अर्मगान हजाज तो ये इन सारे मजमुए में तो ये कुछ गजलें जो मैंने मुन्दखब की है उनके उनके कलाम से उनके शेरी मजमुएं से वो आपके साहने पेशे तीन गजले मुन्दखब की है ये एक बड़ी मशूर गजल है तो उसके पहले गरात करते हैं फिर उसके बाद जहां मुश्किल अलफाज है और कोई अची मुश्किल अलफाज मिलेंगे आपको ये ऐसे शायर हैं कि इनको आप आपको डिक्शनी देखना पड़ीगी लेकिन ये है कि इसमें फलस्फा भी बहुत दिलकश है और इसमें बड़ा दिल्चस्प फलस्फा है तो इसमें लुटफ भी आता है जैसे सितारों से आगे जहां और भी है अभी इश्क के अम्तिहां और भी है तही जिन्दगी से नहीं ये फजाएं यहां सैकड़ो कारवां और भी है गनात नकर आलमे रंग अबू पर चमन और भी आशियां और भी है अगर खो गया एक नशेमन तो क्या घम मकामात आहो फगा और भी है तुशाही है परवाज है काम तेरा के तेरे जमानों मका और भी है गये दिन के तनहा थामाय अन्जुमन में यहां मेरे राज़दा और भी है एक मुक्तसर सी घजल है लेकिन बहुत कहना चाहिए कि Ispiring बहुत ही महरक है एक ऐसी असर आफरी नज़वख है जो दिल के अंदर एक चाहिए कि अमं पैदा करती है प्जबा पैदा करती है कुछ नए सोचने का कुछ नया द्रियाफ्त करने का जो जबा है सितारों से आगे जहां और भी है अब यह चीज़ कौंग सा शायर कह सकता है सितारों से जहां आगे और भी है अभी अिश्क के इ tacos और भी है यानि सितारों से हमने शुट किया और हम वहां पहुँँच गए तो कहना चारे हैं कि यह जो जहान आप देख रहें सामने आँखूसे आपको देख रहें इनके अंदर भी जहान है, इनके पार भी अभी जहान है तो गुया इश्प का मरहला और इश्प का इम्तहा भी खत्म नहीं हुआ है अपको भी इश्प करना है और अब थक कर ना बैट जाए ये वाज़ इशारा अखबाल का कि आप ठक कर ना बैठ जाएं सितारों से आके जहां और भी हैं अभी इसक के इमतिहां और भी हैं या भी आपको ठक कर बैठना नहीं है आपको चलते रहना है आपके जिन्दगी में ठकन ठकावट और कहना चाहिए तसाहुली इसका नाम आलमे रंगोबू पर चमन और भी आशिया और भी आलमे रंगोबू ये दुनिया जहां जिसमें हम रहते हैं जिसमें हम जिन्दगी करते हैं ये वो कह रहे हैं कि इस पर तुम बस न करो ये तुमें जहां मिल गया लेकिन तुम खोज करो और भी दुनियाओं की समंदर के न कहना चाहिए कि हमें इस्पायर कर रहे हमें उभारते हैं तरगीब दिलाते हैं नई नई चीजों की खोश पर और जो कुछ भी आपको हासिल हो चुका है उस पर रुके न रहने पर आमादा करते हैं अगर खो गया एक नशेमन तो क्या गम मगामाते आहो फोगा और भी है एक आपका आजियाना जानी जहां पर आप सकून हासिल करते हैं जहां पर आपका वतन है आपका घर है आप जहां पर महसूस करते हैं वो अगर हट जाता है बरबाद हो जाता है तो आपको आहोजारी करते हैं तो कहते हैं कि यह तो हो नहीं है बलके आगे के लिए भी आपको तय त्यार रहना चाहिए आप मिंटली त्यार रहें आप जहनी तोर पर आपको हमेशा त्यार रहना चाहिए कूछ करने के लिए एक तरह से सफर के लिए हमेशा तु शाही है परवाज है काम तेरा के देरे जमानों मका और भी है शाही एक परिंदा है कहना चाहिए कि अगबाल के हुमा शाही इस तरह के कुछ परिंदों का नाम परिंदों का जिक्र है जो बिसी करी इस्तियारा है तो शाही है पर वाज शाही बहुत उचा उड़ता है और उसकी निचा निगाए जो है बहुत उची होती है बहुत दूर रस होती है बहुत दूर तक वो देखता है तो कहते ह कि तुशाही है परवाज है खाम तरह यानि उड़ते रहना यानि इनसान को कहना चाहते हैं कि आपका जो काम है वो एक खास फ्रेम वर्क में भी लोग देखते हैं कि मौमिन के बारे में कह रहे हैं कि तुम्हारा काम यह है कि तुम उड़ते रहो तुम नई नई दुन्याओं की सेर करते रहो नई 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 दुन्याओं की खोश करते रहो तो आप इसे स्पेसिफिक भी कर सकते हैं लेकि अखबाल की जो खुदी का जो मसला है वो सारी इनसानियत के लिए है तो आप ज़्यादा बेतर है कि इस को ऐसे इस पैमाने में इस फ्रेम वर्क में देखें के तो शाही है यहनि इनसान को कहरें कि तुम्हारा जो काम है वो चलते रहना है वो उडते रहना है और नई नई दुन्याओं की खोश करते रहना है गैये दिन के तनहा था में अचिमन में यहाह मेरे रासदा हो गिहां च्जाय भी है कि ये जो बात मैं कह रहा हूँ, ये बहुत दिनों सुझ जो मैं पैगाम दे रहा हूँ ये पैगाम अब सिर्फ मुरे तक महदूध नहीं है बलके ये पैगाम पहले मैं इस चीज़ को सिर्फ अकेला महसुस करता था और इन चीज़ों को अकेला महसुस करता था उनको समझता था लेकिन अब ये बात पहल चुकी है और ये बात आम हो चुकी है इसलिए अब इन बातों को और भी लोग समझते हैं और और भी लोग इसे मानते हैं और तसलीव करते हैं इसक इखबाल के हाँ बहुत बड़ा तजर्बा है इसी लिए आप देखें कि उन्होंने रूमी को अपना रहनुआ बनाया है अकाब, राजी, घजाली नोगों को नहीं बनाया है बलके रूमी को अपना रहनुआ बनाया है क्योंके रूमी दिल से सुनते हैं वो अकल की खुलाम नहीं अकल की बात उसी हद तक सुनते हैं जहां तक दिल पर वार ना हो वो दिल के शायद आई है और वो जो आगे उपर सफर करते हैं जावेद नामा में जो जिक रह साथ आस्मानों का सफर उसमें वो फिर रूमी के साथ पर वो अपने सफर करते हैं क्योंकि वो मानते हैं कि इश्क वो जजबा है कि इस जजबे के सहारे आप जो अनदेखे जहान है जो अनदेखी जो दुनिया है उसको आप चश्म तसवर से देख सकते हैं दूसरी गजल है जब इशक सिखाता है आदाबे खुद आगाही खुलते हैं गुलामों पर अस्रार शेहनशाही अत्तार हो रूमी हो राजी हो गजाली हो कुछ हाथ नहीं आता बे आबे सहरगाही नौमीद नहो उनसे ऐ रहबर फर्जाना कमकोश तो हैं लेकिन बेजौक नहीं राही ऐ ताइर लाहूती उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोता ही दाराओ सिकंदर से वो मर्द फकीर आउला हो जिसकी फकीरे में बूए एसदुल्ला ही आईन जवा मर्दा हग गोई यो बेबा की अल्ला के शेरों को आती नहीं रूबाई रूबाई जब इश्क सेकाता है आदाब खुद आगाई इश्क करने के बाद आदमी अपने अंदर की जो खाबिद असलाहित नहीं उनसे आदाब खुद आगाही आगा जनी खुद आगाहोना यानी अरफान जजात हासल कर लेना उनके जो आदाब है उनको मालूम होता है क्यों कि इश्क की इश्क के तुफैल से उसे अपने बारे में मालूम होता है कि वो कितनी उल्जनों को कितने इस्दिराब को जहिल सकता है कितना पेचुता वो खा सकता है और कैसे कैसे मराहिल से वो जजबात की असासितात की उनसे वो गुजर सकता है तो ऐसे में ज़ने हिए जब इशक सीखाता है आदाब खड़ागाही गुलते हैं गुलामों पर असरार शेह ज़ाई गुलाम सलेव उन पर बादशाहों के यानि की बादशाही के जो राज है, सिक्रेट्स हैं, असरार वो खुलते हैं गुलाम जब इश्क करता है तो उस पर वो सारी बाते खुड़ जाती है अब कुछ मशहूर शख्सियतों और शोरा का नाम लिया है यहां पर अत्तार रूमी शायर हैं उनकी मसनवी मौला नाम रूम आपने सुनी हो कि बहुत मशहूर राजी बहुत बड़े महकिक और घजाली इंटलेक्शवल इसलामी दुन्या के बहुत बड़े इंटलेक्शवल अत्तार भी शायर है अत्तार हो रूमी हो राजी हो घजाली हो यह आप देखिए कि अदबी शायरी शेयरी और इलमी जो हوالे है जो नाम है इनकी पूरी पूरी तारीख है और इन लोगों की तारीख को बहुत सिर्फ लफ्स नाम लेकर के एक बात कहनी चाहिए कुछ हाथ नहीं आता बे आबे सहरगाई बे आहे सहरगाई सहरगाई जानी है कि सुबह को उठना और उस वक्त उठकर के गिर्याओ जारी करना यानि खुलूस के साथ अपने परवर्दिगार से मागना और उस वक्त उठकर के उसका जिक्र करना बे आहे सहरगाई के बगएर कुछ भी हासिल नहीं होता ये बड़ी बड़ी शख्सियते हैं जिनका जिक्र किया है उन्होंने कि ये बड़ी शख्सियते ऐसे नहीं बन गई है इन्होंने सुबह सवेरे अर्ली मॉर्निंग उठकर के ये आहुजारी की है और अपने जजबे में सदाकत पैदा करने की कुशिश की है और पैदा हुई है तब जाकर के बात बनती है कि हाथ कब आएगा जब आहे सहरगाई होगी तब हाथ कुछ आता है चौता शेर देखें अई तायर लाहुती उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोटाई अब देखें कि अख़ें कि हलाल रिस्क की बात करते है तायर मतलब परिंदा अई तायर लाहुती उस रिस्क से मौत अच्छी कि वो रिस्क हमें नहीं चाहिए, वो खाना हमें नहीं चाहिए, जो हमें परवाज करने से रोके, नई दुनियाओं की तलाश से रोके, नई नई चीजों की दर्याफ से हमें रोके, अगर ऐसी कोई चीज हमें, ऐसे कोई खाना हमें मिल रहा है, यानि ऐसी सिर्फ ये खाने के बारे में नहीं है, यानि कि फिक्री घिज़ा आप उसे कहें, कि ऐसी कोई फिक्री घिज़ा हमें कोई दे रहा है, आप देखिए कि वो हाफिज की जो शायरी है, जिसमें बे-ामली एक तरह से दर आती है, दबे-पाउं, चोर दरवाजे दाखिल होती है, उसको भी यहां पर आगर आप उसे रिलेट कर सकें, उसे कनेट कर सकें, कि ऐसी फिक्री घिज़ा से भी हमें बचाना, हमें वो घिज़ा नहीं चाहिए, जो हमें बे-ामली और जिन्दगी की जो कशाकश है, उससे हमें ग्रेश सिखाती है, तो यह इक बाल का एक खास अंदाज है, जिस अंदा करके उनसे आहोजारी करते हैं, और अपने अंदर इल्म की स्याथती अपने अंदर दानिश वराना फहम को बालिदा करने की जो दौड़ा करते हैं, और फिज़ जो गौम का एक तरह से दर्द है, इनसानित का जो दर्द है, उसको वो पैहन करते हैं, दारा उस सिकंदर से, कि ये दोनों देखें कि सिकंदर आप जानते हैं सिकंदर आजम बड़ा बाश्या था दारा जो फार्सी का बाश्या था इरान का हार गया था सिकंदर से तो किते हैं कि ये दोनों ही से एक वो फق − जादा बेहतर है फक्षी अवला है मलग की बेहतर है जिसकी फकीरी में यानि लाह की जो पेगामात हैं उनकी बुध आती है रिzk हलाल खाना खुदी को पहचाना ये सारी चीज़ें उसमें दाखिल हैं कि को वह बेहतर मानते हैं आईन जवामर्दा हक गोई और बेवाकी कहते हैं कि इनसान की पहचान है आईन है वो क्या है? हक गोई और बेवाकी यानि कि अपनी शख्सित में इनसान को रास्ट गोई हक बात कहने की जुरत और उसकी जसारत ये इनसान को बड़ा बनाती है ये इनसान को अच्छा बनाती है कि जवा मर्दा की क्या है आई इन हगोई और बेवाकी कि अल्ला के शेरों को आती नहीं रोबाई को उनको कमसूरी नहीं आती तो यानि एक तरह से मुमिन की पहचान उन्हें नहीं ये बताई कि वो जो है रास्ट को होते हैं और इस तरह से ये आप देखे कि पूरी घजल उस तरह से है कि उसमें उन्होंने एक इस्पाइरिंग कहना चाहिए कि कलिमात है उनमें पहचान की बात है तीसरी घजल मैं सिर्प पढ़ देता हूं आपको कि ये पैयाम दे गई है मुझे बादे सुभगाई कि खुदी के आरिफों का है मकाम पाशाहि तिरे जिंदगी उसे तर्याब रूसी से जो रही खुदी तो चाही न रही तो रूसी आही नदिया निशान मन्जिल मुझे आए हकीम तुने मुझे क्या गिला हो तुछ से तुना रहनशी न राही मेरा हलका ये सुखन में अभी जेर तर्बियत है वो गदा के जानते हैं रहो रसमे कचकुलाही ये मौामले है नाजक जो तेरी रजा हो तू कर के मुझे तुर्खश न आया ये तरीक खान काही तु हुमा का है शिकारी अभी आप तदा है तेरी नही मसलह से खाली ये जहान मुर्ग माही तु अरब हो या अजब हो तुरा ला इलाह एल्ला लोगत गरीब जब तक तुरा न दिल गदे कवाही तो ये तीसरी गजल है और इस गजल में भी आप देखें कि उन्होंने एक खास पैगाम देने की कोशिश की है और वो हमेशा जिन्दगी को कश्मकश हयात में उतर करके उसका मकाबला करने को तरजी देते हैं, फालियत को तरजी देते हैं, वो बे-ामली को फसंद नहीं करते ह है, किसी के कلام से आती है तो उस से भी वो परहस करने के लिए, गरेस करने के लिए कहते हैं, तो अपनी पोशिता सलाहितों को पहचान करके आगे बढ़ते रहने को नई नई दुनियाओं की दर्याफ्त करते रहने को और खुद अपने अंदर शख्सित के अंदर रास्तु गुफ्तारी और जो खसायस होती हैं खुबी होती हैं अच्छे इनसान की वो अपने अंदर पै के बारे में नहीं बताया सकता इनका खुद इकबाल का जो मौजू है वो ऐसा है कि कम से कम दो चार लेक्शिरों तो कुछ बात पनती है वो एक एक मौज़ों पर उनकी बात हो तो मुझे पूरी उमीद है कि उनकी घजलों के हवाले से भी जो बात मैंने आप से की है वो कि चाहते हैं कि आप अपनी प्रतिक्रियाएं अपने सुझाव या फिर अपने प्रश्न भी हमारे सथ साजा कर सकते हैं आप हमें हमारी इमेल आईडी के जरीए संपर कर सकते हैं हमारी इमेल आईडी है info.cec.nic.in हम कोशिश करेंगे जब अगली बार डॉक्टर नौशाद हमारे स्टूडियो पहुंचें तो हम आपके प्रश्नों के हल यहां सीसी के लाई विडिस्ट लेक्षिस के माधिम से दे पाएं और मित्रों इस लेक्षर को जल्द ही आप सभी के लिए यूट्यूब पर अप्लोड किया जाएगा जितनी मरतबा चाहें इन लेक्षिस को द कर दो